तत्वरी कियेगा कई लोग करते हैं मारा जी जिस रुद्राक्ष को हम पहनते हैं उस रुद्राक्ष को कहा नहीं पहन कर जाना चाहिए पाँच स्थान बताएं जहां रुद्राक्ष पहन कर नहीं जाया जाता कितने स्थान हैं पाँच और रुद्राक्ष को पाँच स्थान पर पहन कर नहीं जाते पर रुद्राक्ष के लिए वर्णन किया गया है कि रुद्राक्ष कब कब उतार कर उसको बापिस अभी मंत्रित करना चाहिए पाँच जगा पहन कर नहीं जाना चाहिए और रुद्राक्ष को अभी मंत्रित अभी मंत्रित करना मतलब सीधा अमावस्या के दिन पूर्णिमा के दिन शिवरात्री के दिन स्रावन महीने के सुंबा रखो प्रदोश के दिन ये दिन आपके शरीर में जहां पर भी रुद्राक्ष है आपके गले में अगर आप रुद्राक्ष पहने हो आपके हस्त कमल में आप रुद्राक्ष पहने हो आपने अपने पास में कहीं रुद्राक्ष रख रखा है तो उस रुद्राक्ष को अमावस्या प्रदोश आधिक इस दिन उस रुद्राच्च को एक बार दूद में दोने के बाद उसमें थोड़ा सा सर्सो का तिल अवश्य लगाना चाहिए क्या होगा उससे? उससे होगा क्या? श्यों महापुरान की कथा कहती है महारच रुद्राच्च को दूद में दोने के बाद इसनान कराने के बाद जल से इसनान कराया थोड़ा सा सर्सो का तिल लगा दिया महारच क्या मिलता उससे? तो कहा उस रुद्राच्च में बल प्राप्त होता कौन सा बल? जो शरीर के अंदर बिमारियां बढ़ती है उस बिमारी को वो रुद्राक्ष धीरे धीरे समाप्त करना प्रारम कर देता है पर एक और चीर याद रखना जिस रुद्राक्ष के पानी को आप बिमारी के समय पर गला कर पीते हो उसमें सरसो का तेल नहीं लगाना है उसको तो आपके वल इसनान करा दूद से जल से और फिर उसको गला दीजिए उसका पानी आप पीना चालो कर दीजिए इसको बड़ी मिमारी होती है उसके लिए कलकथा में बढ़नन किया रुद्राक्ष के जल पिर उद्राक्षा का जल पिया जाता है शरीर के अंदर से रोग को बिमारी को खटाने के रोग बिमारी को समाप्त कर तब